Ashok Sharma, ex MLA, worker, Democratic Progressive Azad Party, जो हाल में कश्मीरी पंडित की किलिंग हुई है Sanjay Sharma की पुलवामा में, इसकी हम पुरज़ोर मजम्मत करते हैं। ये बार बार अकलीत की किलिंग कश्मीर में और टारगेट किलिंग जो है, ये नाकाबिल बर्दाश्त है और इसके लिए सरकार को सख्त से सख्त कदम उठाने चाहिए, क्योंकि आज जब हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं, साइंस टेक्नोलॉजी और दूसरी चीज़ों का इतना बढ़ावा हुआ है और वहाँ अगर हम अपने लोगों की जान नहीं बचा सकते, इसके बावजूद भी कि आर्टिकल 21 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है वो उसमें प्रावधान है कि स्टेट का ज़िम्मेवारी है वो हर इंसान की लाइफ और उसकी लिबर्टी की सुरक्षा करे। सरकार कश्मीरी पंडित्स की ज़िंदगी को बचाने में फेल हो रही है। होम मिनिस्टर साहब को और प्राइम मिनिस्टर साहब को इसमें ज़ाती तौर पर इंटरवीन करना चाहिए। हालांकि बहुत अरसा से कश्मीरी पंडित मुलाजमीन जो हैं कश्मीर के अंदर जो पोस्ट हुए हैं, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर पैकेज के ज़रिए हों या अदरवाइज़ हों, वो प्रोटेस्ट के बावजूद भी उनकी सैलरीज कई महीनों तक बंद हैं। हाल ही में शिवरात्रि का पर्व आया था, उस दौरान भी उनको तनख्वाह नहीं मिल पाई। तो ये एक स्टिग्मा इंसानियत के ऊपर हो जाता है। इसको दूर करने के लिए स्पेशल कोई मैकेनिज़्म तय होना चाहिए। मुझे याद है कि कश्मीरी पंडित पहले होमलैंड की डिमांड करते थे या दूसरी चीज़ें। एक वक्त ऐसा आया कि उनके लिए स्पेशल कॉलोनी जो है वैली के अंदर जो है वो सुरक्षित जगहों पर बनाई जाए। बहरहाल ये सभी चीज़ों को देखते हुए मेरी सरकार से पुरज़ोर इल्तमास रहेगा कि जो लोग हमारे से बिछड़ गए हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा एक्स ग्रेशिया लीव उनकी फैमिली को और उनको नौकरियां भी देने का प्रावधान ऑलरेडी है, उस उसके अमल होना चाहिए। दूसरा, कोई ऐसा मैकेनिज़्म अपनाने में गुरेज़ नहीं करना चाहिए कि कोई भी आज के बाद कोई भी मुलाज़म या कोई दीगर आदमी जो है माइनॉरिटी का किलिंग या टारगेट किलिंग जो है वो बंद होनी चाहिए। ये रियासत जम्मू कश्मीर ऐसी जगह है जिसको कहा गया है, गर फरदोस रूए ज़मीं अस्त, हमी अस्त व हमी अस्त। अगर दुनिया में कोई जन्नत है तो जम्मू कश्मीर के लिए कहा गया कि यही है, यही है। लेकिन उस जन्नत बेनज़ीर को आज लहू लुहान हो रहा है, किया जा रहा है और हम, हमारी सरकारें इसको बर्दाश्त कर रही हैं। इस पर ऊपर पूरी तरह से गौर करके, सीरियसली इसको लेके, हाईएस्ट लेवल से इंटरवीन करके जो है प्रोटेक्शन होनी चाहिए और तमाम उन लोगों को जिनका सैलरी पेंडिंग है, वो सरकार उनको बागुज़ार करे। जय हिंद।